क्या नाम हुआ आपका? मेरा अब्दल जब्बार नामा जब्बार जी हमें ये बताईए लोग सभा का चुनाव आ गया है 10 साल मोदी जी को हो गए है अब की बार सत्तप परिवर्थन करना चाहते हैं या मोदी जी को फिर से बैठाना चाहते हैं अब ही चुनाव आ गया है लोग सभा का परदान मंतरी फिर से चुनना है हमारे देश वासियों को क्या चाहते हैं परदान मंतरी फिर से मोदी जी बने या फिर राहूल बन जाए अकलेस बन जाए मायवती बन जाए परदान मंतरी किसको देखना चाहते हैं किसी नहीं सिस्टी नहीं जानता ही नहीं तो मैं बोलूगा क्या अच्छा चलिए ठीक है अपने बारे बारे इम तो जानते हैं नहीं आप अब यह लगों लोग सभा का चुनाव नजदीख है और नेताओं में काफी खलबली मशी हुई है लेकिन अब सोचने वाली ये बात है कि अबकी का जो लोग सभा चुनाव है नेता तो इधर उधर जा रहे हैं जनता कि इधर जा रही है जी थोड़ा से खसकी हम बैठे सर्गी से बात करते हैं बताइए जिस तरीके से नेता लोग ये पार्टी बदल के वो पार्टी में जा रहे हैं तो क्या जनता आपकी बाहर बदलाव चाहती है या फिर से पुराने परधान मंत्री जो दस साल से वरतमान में है वही उनी को देखा जाए तो वर्क नहीं हुआ है जो भी वर्क हुआ है यहां पर समाजवादियों का हुआ है हुआ हुआ है जिते बस बदो सत्तरे के बिश तक सब काम हुआ है जिते बुनकर का हुआ है विप्रण वाला बिजली वाला हुआ है बस वाला हुआ है जतना सारा यहां का का समाजवादिक सरकार में कुछ भी नहीं हुआ अगर कलिए तो इसके अलाव है जो भी कुछ कर रही अभी देखिए पावर लूम का मामिला चल रहा है भी जेपी सरकार में चार सो रुपिया हो गई समाजवादी सरकार में यही मुबारिक फुर वाही ०ौनकर अरिया है बादतर रुपिया थी अब बताइए गरीब आदमी कहां से देगा 400 रुपिया इसका तो समाधान कुछ निकालना चाहिए इन लोग को इसका समाधान सिर्फ समाजवादी निकाली थि और वहीं आ के फिर निकालेगी वही निकाले ये एक बयान कल दिये हैं अखिलेश लाल यादो निरहू ये कह रहे हैं कि अखिलेश यादो चाहे जहां से चुनाव लड़े हम अपनी पार्टी से कहेंगे कि हमें वहीं से टिकट दिया जा उन्हें हराएंगे निरहू जो हैं वो खाली बयान बाजी करते हैं और अकलेश यादो जो राश्टी अध्यक्ष हैं वो तो करके देखाए हुए हैं निरहू अभी कुछ भी नहीं किये हुए हैं वो तो मतलब नचनिया गजनिया बजनिया वाला हिसाब है वो अपना करके पबलिक को अपने पांच साल से लेकर 2012 से लेकर अब तक जो काम हुआ था समाजवादी सरकार बेही हुआ था उसके बाद नहीं हुआ है तो क्या जो दिनेसलाल यादो चैलेंज कर रहे हैं उनको हराने की यह सब ऐसे खाली अफवा कर रहे हैं बस ब्राम के अपने जो बयान बाजी कर रहे हैं बयान बाजी तो करी रहे हैं हरा नहीं हरा पाएंगे नहीं हरा पाएंगे वो किसे हरा पाएंगे कले सियादो को हरा पा तो जहां से भी लडएंगे, हम अपनी पाल्टी से कहेंगे कि हमें वहां का टिकट दिया जा, हम उनके सामने लड़ेंगे ठीक अच्छी बात एक बार लड़के देख लें और अखलेश जी को तो छोड़िये इस बार धर्मेंदर जी यहां से फिर आ रहे हैं अभी तो परबारी बनाएगे लेकिन कुछ दिन में प्रत्यासी हो जाएंगे तो यहीं से आए यहीं से वो धर हमें अंदर जी से लड़ें राष्टी अद्देश जी तो हमें समाजवादी के भी बहुत दूर की बात यानि जो निरहुआ दावा कर रहे हैं सब जूपे बेबुन हैं खाली हवा हवाई है कागज पर ट्रेंड चला दे रहे हैं कागज पे एरपोर्ट आजमगर का चला द परधानमंत्री देश की नेता बिधायक सब बनाती है अब हम थोड़ा जाते हैं इस पर लोग सभा चुनाओ पे आप लोग अबकी बार परधानमंत्री किसको देखना चाहते हैं परधानमंत्री इस बार इंडिया घडवंधन का होगा वो जब सीट जीतने के बाद फैसला ह एक किन परदानमंत्री बन यह स्फाम जटमीन अगे चाह साहें मोधी कुछ लोग है के राघुल मायवथी जी तीनों के लगती हैं हम तो अखले स्यादों को देखना चाहेंगे परदान मंत्री करूब परदान मंत्री काफी चाहते हैं लगता है चलिए भाई साब कहना अखले स्यादों को परदान मंत्री बना दिया जाए तो बहुत अच्छा है अपनी पसंद है लोकतंत है हमारा अधिकार है हम जिसको चाहे पसंद करें जिस्वों चाहें वोट दें आज अच्छा अब मोधिक नाइदी नहीं मोधिक का तो चुनाव आ गया है तो अब की बार बदलाव चाहते हैं अब आप देते हैं आप देते हैं आप लोग सबा चुनाव आ गया है पर्धान मंत्री अब की बार किसको देखना चाहते हैं खड़े हो जाएगे परदान मंत्री अध्राव जड़ीये में इसफ़ीन स करें आध्लेश च appar को मुझे का रादेंगे उनको तुकिन खुय है के अध्रादों界 तुक्रतेय मेंर्व मुझें कुषा में आध्रादय अध्र revision हमारा नाम सुनी लिया था बताईए बोलने में क्या ज़िस बोलूं बताईए अब भूल नाम बताईए मुहम्मद अलतमर्श अब फिर यहीं डर्ने की क्या बात यार लोग सभा का चुनाव आ गया है अज देखिए चाय की चुस्की ले रहे हैं अभे चार बज रहे हैं गतात मोदीजी डाम बताईए जी यह अरे वह तो जुम्ला का ठूटे वादे और क्यारिए वाधे काम नहीं हुआ है अब या चाचा बैटे थे पोला है तेقتरा घर मिल रहा हैं उनको मिल लाओगर को तो नहीं मिला हैं हम किसी को तेंगे आप युवा है क्या पेप्षा रखते है रासन पांच किलों लेना या सरकार से एक लाह रुपए के घर बनवाना या नवकरी चाहते हैं पढ़ाई अच्छी क्याते हैं और स्वास्त के लिए बिश्थाय है। भाइभ है नोगा मिला सब गभी रासा नहीं सब मसला है इस लुट पढ़का कमा लेकर खालेंगे सिख्षा और स्वास्त हैएं हम लोगों को जो पांच कीलों पर मर रहे हैं उनके के लिए क्या कहेंगे अब उनके लिए हम कुछ नहीं कहा सकते हैं वह प्राब्लम है हमारे लिए जो प्राब्लम ने बता दी कि सिक्षा प्वास के लिए बहुत अच्छी बात देखिए रोजगार में बात होनी चाहिए जी बताइए तो लोग सभा का चुनाव आ गया है प्र मुझ से आप ओड़ देंगे क्या चाहते हैं अब की बार बदला होना चाहिए या परदान मंतरी फिर से मोदी जी बैठे मोदी जी क्यों ऐसा लगता कि मोदी जी रहा हमें सब उन्हें के सिस्टम है सब कोई मतलब है नि किसी को और कोड़ देने सरकाल उन्हें की बंद है य देखिए बातों बातों में समझा दीजिए और ये चाचा खा रहें टिकिया काम हो रहा है और आईए एक चाचा इधर हैं ये रोजगार अपना खूद करते हैं चाचा अब ही चुनाव आ गया है लोक सभा का प्रधान मंत्री फिर से चुनना है हमारे देश वासियों को क्या चाहते हैं प्रधान मंत्री फिर से मोदी जी बने या फिर राहूल बन जाए अकलेस बन जाए मायवती बन जाए हष्ध हिए भाई अब म मंत्री का चुनाव भारत में पड़ता है नहीं अब हुए difference अब भाई अब बार्वाले जाएगां वाले पर आफ्वाले जो कहें कि वहीं करेंगा है अब आपने बार जिस कुछ करते नहीं है झालिए वो कि एक यह नाम हुगा आपका डिये लोग सभा का चुनाव आगया है दस साल मोदी जी को हो गए अब की बार सत्तब परिवर्तन करना चाहते हैं या मोदी जी को फिर से बैठाना जाते हैं देखिए काम बोलता है नाम नहीं बोलता है जिसका काम आदमी देखता उसी का नाम है मोदी जी के राज में बहुत से काम हुआ है और काम हर आदमी को मालूम है चलिए पांच काम बताईए पांच काम मोदी जी का बता दीजिए आप देखो बनाने एक पांच करने वाले का अलग मिजाज है जो बनाने वाला अलग है बनाने वाला क्या है कि एक्स परेश्वे जो बना है मोदी के राज में बना है जो गेहूं चावल जो हर हरते में हर महिने में मिलता है पांच लोग एक साद मार दिये गए आपको उन्ड़ी ये नहीं हो रही है नहीं पांच लोग मारे जा रहे हैं क्यों माने जा रहे हैं कि जालोगे देखते हैं मैं देखता हूं देवरिया में पांच लोग मारे जा रहें ठीक है आपका बात मानता हूं क्यों मारे जा रहें आप किसी के गर में जाकर वहां आप करेंगे सबसमाप्त हो गया है योगी जी सुनिया लखनवु में योगी जी से मिलने महिला गई उनके आप इसके बाहर भैटी धरना दी ती उसके साथ उसके साथ दुसकर्म किया गया जब उनको वहां पर सुरचित नहीं है तो बताइए बाहर का इसे सुरचित बड़े-बड़े सर में छोटी छोटी बात ह होती है है वह सब में होता है अब जो नहीं किसी के राज में कोई चीर आई आप बात नहीं सब्सक्राइक है कि अब देखिए जनता तो कुछ नहीं कहा जा सकता है और पहली सबसे पहली बात तो यह कि हमलोग इस्टुडेंट इन सम्मामलों में रहते ही नहीं है। और हम लोग का np. ँभाररु से टेस्ट देने ही आए हैं। इस वज़े से उधर ज़्यादा हमारा रुज़ान भी नहीं है और उधर हम लोग तवज़ों भी नहीं दे रहे हैं अभी तो जो हमारा मतमय नजर है वो यही है कि हम जिस मकसद से आएं उसमें काम्याब हो जाएं उसके बाद सरकारे तो बदलती रहती हैं अब जो रब चाहे वह होगा और जो भी आएगा इंशालला उमीद है कि अच्छा काम करेगा कुछ दस साल में काम लगा रोजगार मिला लोगों को हाँ आप कुछ हद तक काम भी हुआ है और नहीं भी हुआ है दोनों तरह का है पड़ाई अड़ाई को ले करके थोड़ा से अच्छा काम हुआ अब उसका वो तो होता रहता है कोई भी सरकार हो वो तो कब से सुनते चले आ रहे हैं उसका क्या करेंगे और बाकी यह है कि बस अभी हम लोग तैयारी करने हैं हम लोग का जो है क्या चाहते हैं यह वावर्ग जो पढ़ाई कर रहे हैं लोग क्या चाहते हैं कि क्या होना चा देखिए हम लोग का जो सीधा साधा मकसद यही है कि देश में शांती बनी रहे और सुकून से हम लोग अपना जॉब करें नौकरी करें या जिस फिल्ड में उतरे उसमें काम्याब हो और सरकार भी हमारा साथ दे जो भी रहे और हर तरीके से हम लोग कोशिश कर रहे हैं, मेनते कर रहे हैं, लगे हुए हैं चलिए हम आपको तीन चेहरे देते हैं, मोधी जी, राहूल गादी और मायवती, अगले से एक और जोड़ी जी चार चारों में से आप किसको चाहते हैं, परधान मंत्री बन जाये हैं हम तो चारों मेंसे किसी को नहीं चाहेते है तो फिर थी आप जो भी होगा पा चाहते ह Mean चोडी आता है। वह इसी तरीके काम करता है। और जो है कोकी सरकार भी तो उन्हों भी कोई बहुत अच्छा काम नहीं किया है। जिस तरह यह कर उस एसे वो भी कर रहे हैं क्या होना चाहिए U कि अब हम चाहते क्या है Bus यही है कि सही बात है किसी के चाहने से कुछ नहीं होता है ऐसे हैं नहीं आपने कहा कि इन में से सारी सरकार कोई भी मतलब लायक नहीं कोई भी काम नहीं किया तो आपका भी कोई विचार होगा कि हाँ ऐसी सरकार रहे और यह चीज़ करें हमारे देश के लिए तो अच्छा होगा हम आपने परसनल की नहीं बता पूछ रहे हैं देश के लिए पूरे बस यह है कि तालीम हासिल करने वालों पर तवज्जो देनी चाहिए और जो लोग इल्म हासिल करने हैं उन्हें अच्छी जॉब मिलनी चाहिए और चूपकी कोई भी अगर हम सफलता चाहते हैं उसके लिए सबसे ज़रूरी है नॉलेज इल्म लेकिन अगर हम इल्म पर तवज्जो नहीं देंगे और घूस रिस्वात ये सब चलेगा फिर कई से काम चलेगा तो इल्म यहां से सांसा दिनेसलाल यादो हैं वो अखिलेस यादो को खुला चैलेंग देते हैं कि वो कहीं से चुना लड़ेंगे तो अपनी पार्टी को यह कंश बैरें बताएंगे सब्सक्राइब करेंगे आप kilometer को हैं अब होसाम्टे में तो नहीं रहा सब्सक्राइब कोई भी जूड़ थैंड बोलते हैं जो कि नहीं रहते और जो चिसका है तोपिर डरने की क्या बार्ट पतारान मुंत्री किसको देखना है अब फू्च को म उनके बारे मैं कुछ जानता ही नहीं तुम्हें बोलूगा क्या है अच्छ चलिए ठीक है अपने बारे में तो जानते हैं नहीं बागी आप सभी लोग वीडियो देखकर अपनी राय कमेंट में जरूर दीजिएगा आप लोगों की क्या रहा है फिर से मोदी जी आए या कोई और देखे सामने तमाम है अब देखिए आगे कौन-कौन चेहरा राहूल गांदी तो चेहरा आईए हैं मायावती आईए हैं लो को भी बताया के लिए से आदों को वो भी चेहरा है आप लोग किसको पतंग करते हैं जरू बताइएगा धन्यवाद